हमारे कोर्स के अंदर कौन कौन से बड़े टॉपिक हैं जो स्पेशल एम्फेसाइज होना जरूरी है या जो टाइम टेकिंग है। ये चार, ये टाइम टेकिंग टॉपिक्स हैं। 116 80% चांसेस होते हैं कि आएगा पेपर में, इन तीनों का 100% चांस है कि पेपर में आएगा। 116 80% बोल रहा हूं, इसीलिए कभी भी अगर आपको यह सोचना पड़ जाए कि अरे यार मैं सीक्वेंसिंग क्या रखूं, तो 116 को इन तीनों के बाद ही रखना सीक्वेंसिंग रिवीजन करते टाइम। क्यों? ये तीन आएंगे, लिख के रख लो, आएंगे पेपर में। 116 80% चांस है आएगा। समझे मेरी बात में क्या बोल रहा हूं? So whenever whenever the situation is like कि you are short of the time and ये चार टॉपिक्स को मैं कैसे स्टार्ट करूं, start with this, start with this and then go with them, ठीक है? बिकॉज इसका जो वेटेज है वो कम है कंपेयर टू इसके साइज से, ये याद रखना। इनका वेटेज क्या है मैं बता देता हूं। इसका अप्रोक्स वेटेज देखो 6 मार्क भी आ सकता है तो आने को 10 मार्क भी आ सकता है, कोई कह नहीं सकते, पर इसका वेटेज तुम 10 मार्क लेके चलो। बिजनेस कॉम्बिनेशन का वेटेज तुम 14 से 20 मार्क लेके चलो, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट भी तुम 15 से 20 मार्क तो कहीं नहीं गए लेके चलो। सो, इस तरीके से अब अगर हमें इसमें से भी, अगर इनको भी हमें रिवाइज करना है तो ये बहुत गलत तरीका हो जाएगा कि हम सबसे पहले इन्हीं चारों को रिवाइज कर रहे हैं। इन्हीं चारों को जब रिवाइज करेंगे ना तो टाइम बहुत ज्यादा लग जाएगा, फिर छोटे टॉपिक्स को हम ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दे पाएंगे। So what should be the revision sequence? Revision sequence क्या होना चाहिए? Few small topics, few small topics plus one big topic, one big topic, again few small topics, small topics again plus one big topic. इस तरीके से तुम्हारा सीक्वेंस होना चाहिए, ठीक है? वो रिवीजन प्लानर मैं आपको अलग से प्रोवाइड करूंगा, मैं ये शॉर्ट में बता रहा हूं बिकॉज बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि मैं कैसे करूं। Few small plus one, few small plus one, इस तरीके से आपका सीक्वेंस ऑफ रिवीजन होना चाहिए। फ्यू स्मॉल टॉपिक में भी सर कौन से स्मॉल टॉपिक? अब इसमें भी दो कैटेगरी होती है, हाईएस्ट इंपॉर्टेंट, लीस्ट इंपॉर्टेंट, तो उनके मिक्स को लेके चलोगे तो ज्यादा बेटर है। बाकी मैं आपको फर्दर स्टडी प्लानर में चीजें बता दूंगा। सो इन इंपॉर्टेंस की बात अगर करें तो 116 को इन चारों में कंपैरिजन में, मैं ये नहीं बोल रहा हूं, मेरी बात को गलत तरीके से मत लेना, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि 116 इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं ये बोल रहा हूं इन चार में 116 लीस्ट कैटेगरी में आता है, बाकी इंपॉर्टेंट ये, ये वाली कैटेगरी में आता है। अब आपको क्या करना है, आपको इन दोनों में से कोई एक में आपको एक्सपर्टीज हासिल करनी है, या तो इसमें या तो इसमें, ये आपको तय करना है। अगर आपको दोनों बहुत अच्छे आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो दोनों में से किसी एक में तो आपको मिनिमम एक्सपर्टीज हासिल करनी है, क्योंकि 20 मार्क का सवाल है। ठीक है, रही बात 115 की, तो 115 यस, क्योंकि थ्योरी है, आ, नहीं हो पाता इतना सारा, तो 115 को करने का तरीका क्या होगा? 115 को जब आप करोगे तो आप मेरे नोट्स उठाओगे, थोड़ा थोड़ा पॉइंट्स नोट्स नोट्स में से पढ़ते गए, इकट्ठा पूरे ये जो 22 पेज के नोट्स है पूरे पढ़ने की जरूरत नहीं, थोड़ा थोड़ा पार्ट पढ़ा, और जो मैंने सीरीज आपको दिखाई है, जो सीरीज वाइज हमारे क्वेश्चन है, जैसे स्टेप वन का पार्ट पढ़ा तो स्टेप वन के मस्ट डू कैटेगरी क्वेश्चंस आपने कर लिए। मैंने मस्ट डू कैटेगरी क्वेश्चंस आपको नोट करवाए हैं, जिसकी सेपरेट पीडीएफ लिस्ट में आपको प्रोवाइड करूंगा। सो 115 जब भी तुम करोगे, कहां गया पता नहीं किधर लिखा मैंने, तो 115 जब भी तुम करोगे 115 कुछ पोर्शन कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट करके उसके क्वेश्चन कर लो। क्वेश्चन सब कुछ अगर नहीं लगा पा रहे हो तो एटलीस्ट एटलीस्ट ये मस्ट डू कैटेगरी, ये मस्ट डू कैटेगरी को लगा दो। This should be the procedure. Guys, have you understood this this point? चलिए, so guys thank you so much. अभी हम और मिलेंगे आगे, और बाकी स्टडी प्लानर भी आपको मैं प्रोवाइड करूंगा जल्दी। ठीक है, थैंक यू।